कि वाई पॉंटी के आज की सम्मेलन में जिनके नित्रिक्तों में दुनिया के यूद देलिकेट से हाँ पर वस्पित्वे हैं सुषनाव परसारण रखेलियम यूद द्यान मंत्रा लेके माने मंत्री शिर्टाग सिंग ठाकुर जी उत्तरवले सरकार में कैट्ट के मेरे सहयोगी कांद सिश्वतंद्र देव सिंधी अरविन्दु कुमार सरमा जी अनिल नाजबर जी रविंद्र जैस्वाल जी ग्रीस संद्य अभाजी वाइबंटी स्विन्गेचेयर सियन मोल सोबेची सचिर युआ कालिकरम प्युहार कालिकरम अंत्रावले लोहर सरकार स्विती वीता राजियो लोचन्दी जी टुन्टी और अन्य सहयोगी देशों के सभी प्रतनिदिकन और देश में से आएवे मारे सभी युवासात्यों देश के सबसे प्राची अध्यात्मिक नगली में उत्तर देश सरकार उत्तर देश स्वास्यों की और से मैं केंत्रिय मंति पान्य स्वियं माक शिक्राची का और आपसत्ता घरदैसे स्वाजब करता हूं अल्यमा करता हूं मौ आवालिया हूं इसके इससी प्रमाकंत्री और वारानसी के लोगद्रियस सांसत आदमेसी नरेंद्र मोधी जी का जिनाने जी 20 से समंगित कई समिट के आईजन का उसर उतरवदेश को दिया उसमें Y20 का या मुख्यस समिट वारानसीन आईजन हो रहा है मैं इसके लिए उनका उतरवदेश वास्यों की और से हिंदे से आभार गट करता हूँ हम सब जानते हैं कि वारानसी बाबा विश्वनात का पालग भाम है प्राचीन काल से ही धर्म और अभ्यात्म की नगरी होने के साथ ही भारफ की अभ्यात्म दर्सल सिक्षा साहित्य और कालगा की भूने की रूप में लिए या काचीन अभ्यात्म दर्सल साहित्य नहीं है यहारा सोहाग है कि वारानसी उत्तर अभ्यदेश के प्रमुक महानगरी होने का सोहागे प्राब्द करती है इसमें लग्यों उत्तर अभ्यदेश की सास्कृतिक और आख्यात्मिक प्रप्तरा को बल्दी कला संगीद और सिक्षा की एक प्रमुक नगरी के रूप में भी वारानसी और अप्रमुक के अन्या अनिक नगरों को यह सोबा के प्राब्द को हुआ है कि वा भारत की रिवेस्टर की रूप में अपनी पैचान गनाने में सफ़न हुए है वारानसी हमारे अप्रमुक ने प्रमुक ने है कि भग्वान गुद्ध ने अपना पहला अप्रेश इसी नगरी के साल्मात में दे याथा जो आज भी दुनिया के बहुत अभ्याईयों के लिए अतिर्थी पवित्र और आकर्शंक का केंदर बना हुआ हुआ यहाँ साथियों हम से जहते हैं कि अपनी सांस्ट्रिटिक विवित्पा और एक्ता के पारण भारत दुनिया के अंदर दुनिया के नाकरिपों के लिए आकर्शंक का एक केंदर है लोगतार्थी परंपरों पर विश्वास करते हैं भारत के अंदर एक्सोचानीस करोड की आवादी जिस भाव और भंदिमा के साथ भारत की एक्ता और भारत की अखंदपा के लिए अपने सश्वी में तृत्तों में कारे करना है वाव भारत को दुनिया की सबसे बड़ी युवाँ आवादी की दूप में भी प्रस्तुत करती है देमोग्राफी, देमोक्रेसी और टाइवर्शी भी किया प्रिवेडी हमें विश्ष्ट बनाती है नित्यनुटन चिर्पुरातन संस्कृति की फुदर्द लिए पर हमारा देश अपनी स्वतंत्रपा के पिछत पर वर्श पूरा करते थे अंप्रित डाल की प्रफंवर्शन है जीट्वंटी के इस प्रतिष्टि आयोजिन के अप्निक्स्ता करवा है अब भारतवासी नकेवल इन आयोजिनों के प्रति लालाईन है बलकि अपने आपको पैस्विक मंच पर एक उभरते वे भारत की रूप में प्रस्तुत करने ने गौर्वानिक भी महिसूस करता है जीट्वंटी की फिल्च वह अब वन फिल्थी वन फिल्थी वन फ्यूचर यह वास्तों में भारत की प्राचीर उस विवस्ता को प्रस्तुत करता है जिसने हजारों वस पहले दुनिया को वसुधेवपुटुम्पकर का एक संदेश दियावा यानि पुरी दुनिया एक परिवार है एक परिवार के लुप में पुरी दुनिया को मानने वाली उस विवस्ता को जिसका वास्तों में अर्ट क्या किया मेरा या तेरा या विचार संकुचित सोच के लोगों का है उच्छ चरित्र वाले लोग समस्त संसार को ही परिवार मानते हैं हमें कर रहे हैं आरफ में सब्सक्राइब से ही इन कुदार भावनों का प्द्रिद्र किया है और जीट्टी का ये समिक इस बात का उखरण भी है हमारे जिवार आने वाले समय के निति नियंता है और इसलिए विश्वार्वार्वा के बहतर रोस्य के लिए वर्तमार ने दे जाने रिवर्स में उनकी भागेदारी अप्यंत मेहत्तों पूर है चीज़शन्टी के अंदर वाइप गट्टी कायाईजन वास्तों में इस पूरे आयोचन की प्राशंगित भागों भी आगे बनाता है। मुझे जब मैं अपने युवा साथियों के बारे में सोचता हूँ और जब मुझे कहीं से लगता है कि लोग हमारे युवाओं के इस वाटेजियर पार्पून की प्रतिभा पर रस्म खा करने का प्रयास करते हैं तो मुझे स्वेम उस समय दुख होता है। कि लोग हमारे युवाओं के इस वाटेजियर पार्पून की प्रतिभा पर रस्म खा करने का प्रयास करते हैं। तो मुझे स्वेम उस समय दुख होता है। तो किस बात को लेकर दिया होता है। कि कौन से ऐसा धालमंत नहीं था जब लिवाओं ने अपकी प्रतिभा और अपकी उर्चा से समाज को एक नई पिसान दी हो। यवाओं साथिरों आप प्राचीर काचीर भारत की दिवस्ता को देखें। या दुनिया के अंतर भी यवाओं ने अपने समय में जो काले किये। उसमें जब हम को यवाओं सक्ति की बात करते हैं। तो हमें मर्याता उसुत्तम प्रभुसिर राम भी यावाओं में है। जब हमें सक्तम मर्याता निस्टर हीन करों नहीं। को जो उठाय प्रणकीन या प्रभुराम का वाफान है जो भारत की धर्की से। लाक्स लाक्सी विर्थी को नेगेटिक पावर्स को पूरी पर है स्वाफ करने का वहाँ प्रोड क्या था। प्रणा युवाओं में याव करना मधुरा को तंस्रिया क्या जाव से हुट करने वाले दुनिया को निर्वार का संदेश देने वाले महत्मा भुद्य। जान प्राक्त करने के बार पहला उप्रेश इसी वालानास्ती में देते हैं सारमान में और कभी जुआ ही थी। भारत के अंदर चार फोलों ने चार मिठों की अस्थापना करने वाले और भारत की सांस्क्रतिक एकपा को वजबूती प्रमान करने वाले आधी संद्व मात्रबती सुवर्स की आयू कर आयू ही जीये दिए। स्वामी गवेकादम ने वैस्विक मंच्च पर भारत की प्रकिस्टा को बढ़ाने का अतारे किया और मात्र उन्तालिस वर्स का जीवन चीया था। स्वामी परमान जी ने मात्र बयारीस वर्स का जीवन चीया था। स्वालाग से एक लवाओं तो गोविन सिंग इसका प्रोस करने वाले को गोविन सिंग हो। महारणा प्रपापों, छक्त्रपती सिवाजी महाराजों इस सभी युवाही थे। सिंखातर ही ओके राजवन्सों ने दिमटितानी थी, बोड़े भारत में आई, फिरसे नहीं जवानी थी। वो महारामी नक्समी पाई इसी कासी में जन्मी थी। और मात 23 वर्षी की उपरों में उनोंने चासी की आज़ादी के लिए रुक्त रुपादी। तो मुझे फूंतों है तुम्हे आज़ादी कुखा। इसका उग्रोस करने वाले पेता जी सुवास्त संत्र पोस्त भी युवाही थी। भारत में आज़ादी के लिए ग्रांती दूप बन करके। जिन अबर बर्दानियों ने अपने आपको बर्दान किया। चंत्र सेखर आधार, सुक्देव, राजगुरु, अस्पावन नागा, पंटित्राप्रसाथ पिस्मित, ठाको भोशंची। ये जिक्ते भी प्रांटिका लेते। ये सभी युवाही थी। जिनायक कामगर सावा कब मात्र 28 वर्षक्यूम्र में उन्हें दो आजगुरु कारवस की सजा भी थी। 28 वर्षक्यूम्र वी युवाही थी। और आधारकता अग्रिस्या जिसमें सोदा वर्षक आगी मद्यूद। चक्र यूप को बेतावाद और चक्र चक्र वाही थी। फ्रांस के लुईस ब्रेर ने नाकर 15 वर्षकी आयों है। त्रिष्टी विहीनों के लिए लिपी की खोज़गी थी। और वर्षक्या क्या होती है। और कहते हैं। साथेवस्ता का सिदांक देने वाले आइस्पीम की आयों। उस समय जब अनोंने सिदांक दिया था मात्र 16 वर्षकी थी। और यहां भी कहा जाता है कि गृत्वा कर्षान का सिदांक देने वाले न्यूटन के उम्र उस समय मात्र 23 वर्षकी थी। जब यहां पर युवामत की इस प्रतिमा के बारे ने बारत सर्कार की युवा कम्यान मंत्रादे के सचिव उस धीन के बारे में बता रही थी और अमराग जी ने इस बारे में विस्तार से अनुसत के सामने मात रखी। तो मुझे लगा कि वास्पों में प्रभान मंत्री मोधी चिन हैं तो आने के बार भारत के युवाओं के इस प्रधिवार इस पोटेंसिल को आगे बढ़ाने के लिए तो में एक बंच दिया स्टार्टप इंडिया का इस्टार्टप इंडिया का और अटल इनोवेशन विसन का अने ऐसे कारिक्टर जो भारत के युवाओं को इनोवेशन और इसर्स के चेत्र में आगे बढ़ाने के लिए एक नए और तक प्रधान करते हैं। एक नए भारत का दृष्ण करा रहा है। भारत पैस्टर पर आज जीट्वंटी के स्वहों के ध्रिक्सता कर रहा है। लेकिन प्राचीन कांसे भारत ने इस शेत्र में सब्येव विश्वा भारता के कर्यांतामार को प्रस्वस्त किया है। और आज जब जीट्वंटी के इस समीट में वाइट्वंटी काय समीट वारासी में एक बुरा है। जो पांस इन डिस उसर पर दुनिया भर्ष्याय दे ज्वा प्रत्रितियों ने पहले हैं। यवास्तों में दुनिया को वसुद्धेव पुट्णुकम के इस संदेश के साथ जुड़ते जोड़ते भी एक संदेश है दुनिया के सामने। उस संदेश को जोड़ने का उस संदेश के साथ उन्हें आगे बहाने का और मानों का कल्यार का बाद असस्त करने का होगा। जी टुन्टी के समिक में वाइट टुन्टी का ये समिक जिस दुन वाइट पेपर को आप लोगों के तारा जाली किया जाबा है। ये दुनिया के युवाओं को उनकी सकारात्मत उर्जा के साथ जोड़ते वे उनकी बते वाइट आपक्यों विश्व मानों पाई कर सके। क्योंकि हमारा आज का युवा बग्योर युवा नहीं है। वह आज का नेता है और कल का निर्माना है। उसके युवाओं सक्कितों हम सब उसकी प्रतिवा का सम्मान करते हैं। आगे उनने के लिए प्रेजित कर सकेंगे। Y20 का ये समिट इस दिस से अत्यनों कवगाई सामित होगा। मुझे परा विश्वास है कि वारा नसी और तर्देश का अंता प्रवास। इस विश्वास के साथ Y20 के समिट के तकी मेरी मंदल में सुपकामनाए है। वाजवाद चलिए। प्रदानमंत्री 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 मुझे ने RG20 की शुरुआत की थी आज मुखे मंत्री योगई अथित नात ने जी ट्वेंटी यूथ यानि की तीसरी जो बैठा जी ट्वेंटी के वह रही है उसे यूथ का